Welcome to theenglishowl. दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel theenglishowl पर। मेरा नाम है अनुपम दुबे। अब जब कैट का पेपर बिल्कुल पास में है तो ये अनडाउटेडली एक बहुत बड़ा ट्रुथ है कि जो भी लोग कैट में अपीयर करते हैं उनके लिए सबसे पहली प्रायोरिटी जो होती है वो IIMs होती है, और IIMs में ब्लैक ही होती है, बैंगलोर, लखनऊ, अहमदाबाद, कोझिकोड, इंदौर वगैरह वगैरह। लेकिन बिटर रियलिटी ये है कि हर कोई वहां तक नहीं पहुंच सकता। अब ऑप्शन ये है कि क्या कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो IIM की कैटेगरी के इक्विवेलेंट हैं? तो देखिए, IIM की कैटेगरी से सिर्फ IIM के कॉलेजेस ही मैच कर सकते हैं, उसके अलावा कोई मैच नहीं कर सकता। बट ये भी एक ट्रुथ है कि अगर आपने MBA प्लान किया हुआ है तो IIMs के अलावा भी आपको ऑप्शन देखने पड़ेंगे, क्योंकि बहुत लंबा गैप नहीं दे सकते आप सिर्फ IIM की प्रिपरेशन में। तो आज के इस वीडियो में हम कुछ कॉलेजेस ऐसे एक्सप्लोर करेंगे जो ऑलमोस्ट IIM की इक्विवेलेंट हो और इनका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत बढ़िया हो। तो चलिए स्ट्रेट अवे स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। आज के इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं, हम CUET PG की बात करने वाले हैं और CUET PG के पेपर कोड से जहां पर MBA में एडमिशन होता है हम उसकी बात करने वाले हैं। लगभग लगभग 100 से 120 कॉलेजेस, अच्छे कॉलेजेस जो CUET PG का स्कोर कार्ड वैलिडेट करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं MBA के लिए, और मैं लगभग 30-35 कॉलेजेस आपको बताऊंगा जो कि अच्छे हैं, आप उनको कंसीडर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम CUET PG का paper pattern देखेंगे, सिलेबस देखेंगे, क्या-क्या यूनिवर्सिटीज हैं, क्या टाइम है, सब कुछ देखेंगे। तो स्ट्रेट अवे स्टार्ट करते हैं। चलिए, अगर आप देखेंगे तो इसका टाइटल ही ये मेंशन हुआ है कि backup options of CAT and IIMs। इसके अलावा मैं कोरा का लिंक दे दे रहा हूं यहां पर, जहां पर से ये क्वेश्चन आया था मेरे पास, कोरा पर आया था, जिसको मैं लेकर के आया हूं आपके सामने। और वहां पर कैट के बारे में सिलेबस, एग्जामिनेशन स्ट्रेटेजी, पैटर्न, उसके ऊपर ऑलरेडी बहुत सा कंटेंट मैंने वहां पर लिखा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब भी हम बात करते हैं CUET PG के इंसेप्शन की बात करते हैं तो 2023 में CUET PG का स्टार्ट हुआ था। उसके पहले अलग-अलग एंट्रेंस एग्जाम, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज एग्जाम, एग्जाम कंडक्ट करते थे। Major majority of the institution जो CUET PG को एफिलिएट करते हैं वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, जिनका एस्टैब्लिशमेंट बहुत पुराना है। और जब मैं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की बात करता हूं तो यहां एक बात काबिले गौर है कि जब आप IIMs की बात करते हैं तो IIMs की फीस जो जाती है वो 16 से 18 लाख रुपए IIM to IIM vary करता है, मतलब 12 लाख रुपए से 18 लाख रुपए वैरी करता है। और अगर ISB Hyderabad की बात करें तो आप भूल ही जाओ। वहीं पर अगर हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात करें तो मैक्सिमम फीस 1 लाख, सवा लाख, 1.5 लाख या मैक्सिमम मैक्सिमम कहीं कहीं पर पौने दो लाख रुपए तक जाती है, विद हॉस्टल की बात कर रहा हूं मैं। तो अगर इन्वेस्टमेंट की, के हिसाब से आप देखते हैं तो शायद आपको जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है वहां फी कम है, और अगर आप अपनी परफॉर्मेंस बेस्ड के ऊपर बात करते हैं तो आप बहुत जल्दी रैंक कर सकते हैं, अच्छे जगह पर जॉब पा सकते हैं। इंपॉर्टेंट ये भी है कि आपके इंस्टीट्यूशन के अलावा एक चीज और जो इंपॉर्टेंट होती है वो आप, आपका होता है एम्प्लॉयबिलिटी के इंडेक्स पर आपका क्या रैंक आता है। जब मैं एम्प्लॉयबिलिटी के इंडेक्स की बात कर रहा हूं, मेरा मतलब क्या है, आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है नहीं है, आपके पास इंटर्नशिप है कि नहीं है, इंडस्ट्री के रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैनेजरियल स्किल्स या मैनेजरियल कोर्सेज आपने परस्यू कर रखे हैं या नहीं कर रखे हैं। सो ये छोटे छोटे चीजें आपके जब सीवी या आपके रिज्यूम में ऐड होती है तो आपकी एम्प्लॉयबिलिटी का इंडेक्स डे बाय डे बढ़ता चला जाता है। सो इन कॉलेजेस में, इन सर्टन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में आप पढ़ते हुए अपनी एम्प्लॉयबिलिटी के इंडेक्स को डे बाय डे राइज कर सकते हैं, सर्टन वर्क एक्स ले सकते हैं, आप इंटर्नशिप कर सकते हैं, आप ऑनलाइन कोर्सेज परस्यू कर सकते हैं, जो आप जिस फील्ड में आप जॉब करना चाहते हैं उसके रिलेटेड मार्केट ट्रेंड के हिसाब से आप कोर्सेज परस्यू कर सकते हैं और डेफिनेटली आपको मार्केट के ट्रेंड के हिसाब से सैलरी पैकेज प्रोवाइड किया जाएगा। सो, आज के इस वीडियो पर पहले हम CUET के बारे में देख लेते हैं क्या क्या पैटर्न है। ये सारी ये सारी चीजें यहाँ पर लिखा हुआ है, जिस पे लिखा हुआ है। अगर हम रिटर्न इन्वेस्टमेंट की बात करें तो जो स्टेट और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं वो कहीं-कहीं इस प्राइवेट यूनिवर्सिटीज और IIM से बेटर परफॉर्म करती हैं। अब देखते हैं, अगर हम एग्जाम पैटर्न को देखें तो CUET PG के एग्जाम पैटर्न में 75 क्वेश्चंस आते हैं। इसका जो पेपर कोड है वो COQP12 है। मैं रिपीट कर रहा हूं, जो इसका पेपर कोड है वो है COQP12। जो क्वेश्चंस होते हैं वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज के बेस पर होते हैं। अच्छी चीज क्या है कि अगर आप कैट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो कैट के पैटर्न के हिसाब से ही क्वेश्चंस यहां पर पूछे जाते हैं, तो अलग से आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट पुट इन करने की जरूरत नहीं है। हाँ, इसके मॉड्यूल के बेस पर आप मॉक टेस्ट परस्यू कर सकते हैं, मॉक टेस्ट परचेज कर सकते हैं। अगर उसकी रिक्वायरमेंट हो तो कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ लीजिएगा। तो वो परस्यू करते हैं। अगर आप 10-15 मॉक टेस्ट CUET PG का या CUQP 12 का दे रहे हैं तो आपको एक्स्ट्रा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। That is more than sufficient, क्योंकि आपने मैच किया हुआ है कैट का लेवल, तो CUQP 12 डेफिनेटली आप मैच कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं। All questions are compulsory, the question will be bilingual English और हिंदी। एक चीज और बता दूं, अगर आपने कैट की प्रिपरेशन नहीं की हुई है और तब आप CUQP 12 के लिए जा रहे हैं और अगर आपने सेल्फ प्रिपरेशन की हुई है तो रिस्क मत लीजिए। आप डेफिनेटली कोई recommended coaching centre online offline mode पे ज्वाइन कर लीजिए, उनका मॉक टेस्ट परचेज करिए, उसको सॉल्व करिए, क्योंकि इसको इतना हल्के में लेने की गलती मत करिएगा और आप हमेशा उन बच्चों से पीछे रह जाएंगे जिसने हार्डवर्क किया है, कोचिंग ली हुई है और मेहनत की हुई है। इसलिए कोई रिस्क मत लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। मेरे ख्याल से एग्जामिनेशन पैटर्न आपको समझ में आ गया होगा। eligibility क्राइटेरिया की बात करें तो आपके पास ग्रेजुएशन 45% के साथ पास होना चाहिए और वो डिग्री आपके हाथ में होनी चाहिए। अगर वर्क एक्सपीरियंस है तो नथिंग लाइक that, उसका क्रेडिट पॉइंट हमेशा ऐड होता है वर्क एक्सपीरियंस का। एग्जाम सिलेबस की बात कर लेते हैं तो इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन में English grammar, usage errors, jumbled paragraph यानी parajumble, sentence correction, sentence improvement, reading comprehension, paragraph completion, one word substitution, synonyms, antonyms, idiom and फ्रेजेस की बात करते हैं। एलआर की अगर बात करें लॉजिकल रीजनिंग में तो रैंकिंग हो गया, लीनियर अरेंजमेंट्स हो गया, मैट्रिक्स अरेंजमेंट्स हो गया, सीक्वेंसिंग हो गया, स्टेटमेंट्स आर्ग्यूमेंट्स हो गया, कॉज एंड इफेक्ट्स हो गया, स्टेटमेंट्स एजम्पशन हो गया, स्टेटमेंट्स एंड कंक्लूजन हो गया, नंबर सीरीज हो गया, ब्लड रिलेशनशिप टेस्ट हो गया, कोडिंग एंड डिकोडिंग हो गया, इन्फ्रेंसेस हो गया, नॉन वर्बल रीजनिंग हो गया, एनालॉजी टेस्ट हो गया, सिंबल बेस्ड प्रॉब्लम्स हो गए, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस टेस्ट हो गया। मैथ्स और अगर क्वांट्स की बात करें तो जो बेसिक क्वांट्स पूछा जाता है, बेसिक अर्थमेटिक का सेक्शन है, पार्टनरशिप है, simple interest, compound interest, profit loss, percentage, pipes and cisterns, time and work, problem based on train, wages, time and work. इसके अलावा आप मेंसुरेशन के ऊपर जरूर काम कर लें, वहां से क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं। डीआई की बात करें तो pie charts, line charts, bar graphs, tabular charts, mixed graphs, data sufficiency graphs, number system, tabulation sets and Venn diagram से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की बात करें तो C O Q P 12 जो कि general MBA के लिए है, जो कि एक्सेप्टेड होता है most of the central universities में, स्टेट यूनिवर्सिटीज में और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में, संतानवे हजार यानी ninety seven thousand eight hundred eighty students ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, यानी फॉर्म भरा था, और अपीयर्ड कैंडिडेट थे 74,116, यानी लगभग लगभग अगर आप देखें तो मेरा मानना है कि लगभग चौबीस तेईस हजार का गैप था जिन बच्चों ने फॉर्म भरा और वो इसमें अपीयर नहीं हुए। ठीक है, अगर टॉपर की बात करें तो CUET 12 में हितेश शर्मा नाम के बच्चे ने टॉप किया था, जिसका स्कोर 295 था। बट हाँ, 260 plus is always a very good score. आपको इस स्कोर को टारगेट करने के लिए मॉक टेस्ट और प्रैक्टिस बहुत अच्छी करनी पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ द एग्जाम देख लेते हैं। 105 मिनट का यानी पचहत्तर, सॉरी, एक घंटा 45 मिनट का ये पेपर होगा। क्वेश्चन में 75 क्वेश्चन होंगे, 4 मार्क्स आपको दिए जाएंगे हर करेक्ट आंसर के लिए और माइनस वन डिडक्ट किया जाएगा हर एक रॉन्ग आंसर्स के लिए। आगे बढ़ते हैं, मार्किंग सिस्टम में वही प्लस फोर आता है, आपके हर राइट आंसर के लिए प्लस फोर हो गया। ये मेरे ख्याल से ये स्लाइड रिपीट हो गया है। अनआंसर्ड के लिए आपके पास कुछ भी नहीं रहता है। आंसर क्वेश्चन करने के लिए आपके पास एक ही करेक्ट ऑप्शन होगा और आप आंसर की बाद में चैलेंज कर सकते हैं, जो कि जो CUET PG के बाद जिस यूनिवर्सिटी में रहते हैं आप या अप्लाई करते हैं या आपको लगता है कि इस क्वेश्चन का आंसर आपने सही दिया था और एनटीए ने गलत मार्क कर रखा हुआ है, तो उस क्वेश्चन को ऑब्वियसली आप चैलेंज कर सकते हैं। उसकी प्राइसिंग होती है that is close to 200 rupees, और अगर कोई क्वेश्चन ड्रॉप किया जाता है तो उसके लिए फुल मार्क्स आपको अवार्ड किए जाते हैं। ये सारी इंफॉर्मेशन मैंने उन्हीं की प्रोस्पेक्टस से उठाया हुआ है। अब अगर कुछ टॉप नॉच प्राइवेट यूनिवर्सिटीज की और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की बात करें जो उसकी स्कोर कार्ड को यानी CUET 12 के स्कोर कार्ड को एडमिट करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, वैलिडेट करते हैं, मैंडेट करते हैं, तो उसमें अलायंस यूनिवर्सिटी है, B R Ambedkar university Delhi है, बहुत पॉपुलर यूनिवर्सिटी है ये, Amity university Noida, Amity Punjab, Avantika university Ujjain, Baba Saheb Bhimrao Ambedkar Lucknow central university है, बाबू बनारसी दास यूनिवर्सिटी हो गया, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है। आपके लिए बहुत बड़ी बात है कि अगर आप बीएचयू से MBA परस्यू करते हैं, central university of Himachal Pradesh, central university of Jharkhand, central university of Kerala, central university of Punjab, 12 ये हो गए। फिर Delhi Institute of Pharmaceutical and Science and Research, DIPSAR बोलते हैं, फेमस है, आप कंसीडर कर सकते हैं। डीएवी यूनिवर्सिटी जालंधर है, दयानंद सागर यूनिवर्सिटी है, footwear design and development university है, सब ये सेंट्रल गवर्नमेंट के मॉनिटर्ड इंस्टीट्यूशंस हैं। जीडी गोयनका यूनिवर्सिटी है, जीएलए मथुरा है, हरिद्वार यूनिवर्सिटी है, इक्फाई सिक्किम है, इंडियन कलिनरी इंस्टीट्यूट है, फेमस है, आईएलएम यूनिवर्सिटी गुड़गांव है, आईएलएम यूनिवर्सिटी ग्रेटर नोएडा है और आईटीएम स्किल्स यूनिवर्सिटी नवी मुंबई है। इसके अलावा जेपी बहुत बढ़िया कॉलेज है, नोएडा बहुत बढ़िया कॉलेज है, आप डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हैं। जगन्नाथ यूनिवर्सिटी जयपुर है, जीवाजी यूनिवर्सिटी है, के आर मंगलम यूनिवर्सिटी है, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी है, Modi University of Science and Technology है, महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड यूनिवर्सिटी है, मणिपाल यूनिवर्सिटी जयपुर है, मेवाड़ यूनिवर्सिटी है, मिजोरम यूनिवर्सिटी है, नॉर्थ ईस्टर्न हिल यूनिवर्सिटी है, राजीव गांधी यूनिवर्सिटी है। इसके अलावा बहुत से और पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज हैं। अगर आपको उसका लिंक चाहिए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट सेक्शन पे मुझसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा कैट के बारे में, MBA के बारे में एक्सटेंसिवली मैंने लिखा हुआ है कोरा पर, जहां आप जाकर के उस इंफॉर्मेशन को फेस कर सकते हैं। जो रिमेनिंग डेज बचे हुए हैं कैट की प्रिपरेशन के लिए, वहां पर उसके बारे में मैंने एक्सटेंसिवली लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी छूट गई थी, आरवी यूनिवर्सिटी है, ये बैंगलोर में है, एसजीटी यूनिवर्सिटी है, शारदा यूनिवर्सिटी है, संस्कृति यूनिवर्सिटी है, कॉयर यूनिवर्सिटी है, उषा मार्टिन यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू है। सो ये पॉपुलर MBA colleges है CUET, और लगभग लगभग अगर पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज की बात करें तो 190 है। These are top non MBA colleges under NIRF और these colleges under top 30 non IIM MBA colleges in India, यानी टॉप 30 कॉलेजेस में जो नॉन MBA colleges हैं उसमें आप इनको रैंक कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आई होगी आपको। कहीं भी किसी भी डाउट के केस में feel free to comment us और reach out to us. Thank you so much.